नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में साठ चालीस को लेकर Jharkhand बंद के दौरान एक सौ निन्यानवे गिरफ्तार। नियोजन नीति के खिलाफ Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा आहूत Jharkhand बंद का बुधवार को मिलाजुला असर रहा। Ranchi सहित अन्य जिलों में आंशिक असर हुआ। वहीं बंद के दौरान लंबी दूरी से बसें नहीं चली। बता दें, दोपहर बाद परिचालन सुगम हुआ। शहरों में जनजीवन सामान्य रहा। पुलिस ने विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए पाँच जिले से कुल एक सौ निन्यानवे लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं बंद समर्थकों को देर शाम रिहा कर दिया गया। बता दें, Ranchi जिले से बयासी, जमशेदपुर से इकतालीस, चाईबासा से उन्नीस, बोकारो से तेरह, धनबाद से नौ, पाकुड़ से अड़तालीस लोगों को गिरफ्तार किया गया। वहीं Ranchi, जमशेदपुर, धनबाद, गिरिडीह, dumka, चाईबासा सहित कई जिलों के शहरी इलाके में बंद का कोई खास असर नहीं था। पलामू, गढ़वा, लातेहार, कोडरमा में बंद बेअसर रहा। राजधानी Ranchi व रामगढ़ में बंद समर्थकों को रोकने के लिए पुलिस ने हल्का बल का प्रयोग भी किया। वहीं Ranchi के मोराबादी मैदान में पुलिस ने लाठीचार्ज कर आंदोलनकारियों को रोका। बता दें, रामगढ़ में आंदोलनकारियों ने राष्ट्रीय राजमार्गों पर यातायात बाधित करने का प्रयास किया। रामगढ़ में बंद समर्थकों ने पटेल चौक, कोठार चौक, कुजूर कोरिया घाटी, गोला डीवीसी चौक, आरा चेक पोस्ट, पतरातू में Ranchi पतरातू मुख्य मार्ग पर रोड जाम कर दिया था। Jharkhand में कोरोना केस की संख्या दो सौ चौंसठ। Jharkhand में कोरोना संक्रमित मरीज की संख्या बढ़कर दो सौ चौंसठ हो गई है। पिछले 24 घंटे में इक्यावन नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं Ranchi में सबसे ज़्यादा चौदह नए मरीज मिले हैं। बता दें, Jharkhand में कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। पिछले 24 घंटे में इक्यावन सौ नब्बे संदिग्धों की कोरोना जांच में इक्यावन नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इस दौरान तेरह कोरोना संक्रमित मरीज ठीक भी हुए हैं। इसके बावजूद एक्टिव केस की संख्या बढ़कर दो सौ चौंसठ हो गई। पिछले 24 घंटे में सबसे ज़्यादा 14 नए केस कोरोना संक्रमित के Ranchi से मिले हैं, जबकि देवघर से नौ, धनबाद से आठ, जमशेदपुर में आठ, हजारीबाग में तीन, लोहरदगा में दो और बोकारो, गढ़वा, गिरिडीह, गोड्डा, लातेहार, रामगढ़ और पश्चिमी सिंहभूम में एक एक कोरोना संक्रमित मिले हैं। मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक स्थगित। Ranchi में मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक स्थगित हो गई है। गुरुवार को होने वाली इस मीटिंग में सीएम Hemant सोरेन की अध्यक्षता में सरकारी योजनाओं की समीक्षा की जानी थी, लेकिन ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि सोमवार को मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक में चालू वित्तीय वर्ष के लिए एक्शन प्लान पर विस्तार चर्चा की जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को हाई लेवल बैठक करने वाले थे, लेकिन ऐन वक्त पर यह बैठक स्थगित हो गई। हालांकि आने वाले समय में यह बैठक होगी, जिसमें चालू वित्तीय वर्ष के लिए एक्शन प्लान बनाया जाएगा। बता दें, गुरुवार दोपहर दो बजे Ranchi में सीएम की बैठक को लेकर व्यापक तैयारियां की गई थी, पर सीएम की समीक्षा बैठक स्थगित हो गई है। बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य में चल रहे सरकारी योजनाओं की समीक्षा के लिए गुरुवार को उच्च स्तरीय बैठक बुलाई थी, लेकिन यह बैठक अंतिम समय में स्थगित कर दी गई। दोपहर दो बजे से Jharkhand मंत्रालय में होने वाली समीक्षा बैठक की सारी तैयारियां पूरी कर ली गई थी, लेकिन ऐन वक्त पर यह टल गया।
धनबाद मेले में गुपचुप और चाट खाकर 200 से अधिक लोग बीमार। धनबाद जिले के बलियापुर प्रखंड की कर्माटांड पंचायत के हुचुकटांड गांव में बुधवार को आयोजित भोक्ता मेला में विषाक्त चाट, गुपचुप व छोला भटूरा खाकर 200 से अधिक लोग बीमार पड़ गए। फूड पॉइजनिंग के शिकार लोग उल्टी, दस्त और पेट दर्द की शिकायत लेकर रात नौ बजे से आधी रात बाद तक शहर के अन्य अस्पतालों में इलाज के लिए पहुंचते रहे। रात साढ़े ग्यारह बजे तक 150 से अधिक मरीज पहुंच चुके थे। बता दें, शहर के दूसरे निजी अस्पतालों में भी इलाज के लिए बीमारों को भर्ती कराया गया। बीमारों में एक वर्ष के बच्चा से लेकर नब्बे वर्ष के वृद्ध तक शामिल थे। इतनी संख्या में मरीजों के साथ आने पर अफरा तफरी मच गई थी। बाबूलाल मरांडी ने कहा, हमारी सरकार बनी तो थर्ड और फोर्थ ग्रेड की सौ प्रतिशत नौकरियां झारखंडियों को। Jharkhand में बीजेपी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि उनकी सरकार बनते ही राज्य की थर्ड और फोर्थ ग्रेड की सौ फीसदी नौकरियां झारखंडियों के लिए आरक्षित की जाएगी। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं। उन्होंने हेमंत सोरेन सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। कहा है कि हेमंत सरकार ने ही प्रतिवर्ष पाँच लाख नौकरियां का वादा किया था। अब जबकि युवा सड़क पर उतर कर सरकार को उनका वादा याद दिला रहे हैं तो उन्हें पीटा जा रहा है, उनका सिर फोड़ा जा रहा है। नियोजन नीति हाई कोर्ट से रद्द होने वाली और ओबीसी आरक्षण तथा स्थानीयता विधेयक राज्यपाल द्वारा लौटाए जाने पर भी बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि चीज़ें विधि सम्मत नहीं होगी तो यही परिणाम होगा। Ranchi के अनगड़ा में लगी भीषण आग। राजधानी Ranchi में गुरुवार को भीषण आग की खबर से कोहराम मच गया है। बताया जा रहा है कि Ranchi के अनगड़ा बेरवारी स्थित जेके पॉली पानी टंकी फैक्ट्री में अहले सुबह भीषण आग लग गई। इसके बाद आसपास के इलाके में अफरा तफरी का माहौल बन गया। आग की लपेटें इतनी ऊंची थी कि मंजर खौफनाक हो गया था। घटना की जानकारी मिलते ही अनगढ़ा थानेदार फायर ब्रिगेड के साथ पहुंचे और काफ़ी मकसद के बाद आग पर काबू पाया गया। स्थानीय लोगों की माने तो आग अहले सुबह ही लग थी। वहीं जांच के क्रम में टीम आग लगने का कारण पता करने की कोशिश कर रही है। पानी टंकी फैक्ट्री लगभग पूरी तरह से जलकर खाक हो गई है और इसमें संपत्ति का भारी नुकसान बताया जा रहा है। Ranchi में सजा ईद का बाजार। ईद की तारीख नज़दीक है। राजधानी के बाजारों में रौनक और चहल पहल काफ़ी बढ़ गई है। सामानों की खरीदारी के लिए बाजार में सबसे अधिक भीड़ महिलाओं, युवतियों और युवाओं की ही है। ईद पर नए वस्त्र, रेडीमेड से लेकर श्रृंगार, चूड़ी, मेहंदी, जूता, चप्पल आदि की दुकानों पर जबरदस्त भीड़ देखने को मिल रही है। वहीं सिलाई की दुकानों पर भी कुर्ता पजामा सिलाने के लिए बच्चों और युवाओं की कतार लग रही है। यह नज़ारा बुधवार को भी देर रात तक दिखा। बता दें, इस्लाम में ईद सबसे बड़ा त्यौहार है। ईद पर एक अलग ही खुशियाँ और भाईचारगी देखने को मिलती है।
सीएम आवास में आठ साल बाद हुआ इफ्तार का आयोजन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से रमजान उल मुबारक के अवसर पर बुधवार को दावत ए इफ्तार का आयोजन किया गया। कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास आठ वर्षों के बाद इफ्तार का आयोजन किया। अंतिम बार वर्ष 2013-14 में आयोजित इफ्तार पार्टी के दौरान भी उस समय मुख्यमंत्री के पद पर हेमंत सोरेन ही थे। इसके बाद जब वह दोबारा 2019 दिसंबर में मुख्यमंत्री बने तो कोरोना की वजह से इफ्तार का आयोजन नहीं हो सका था। अब पुनः यह आरंभ हुआ है। बता दें, मुख्यमंत्री आवास में आयोजित दावत ए इफ्तार में सभी धर्मों के लोग शामिल हुए। मुख्यमंत्री ने सभी राजेदारों को रमजान की दिल्ली मुबारकबाद दी। इस अवसर पर सभी ने राज्य की प्रगति, प्रेम, भाईचारा, खुशहाली और अमन चैन के साथ सुरक्षित जनता, सुरक्षित Jharkhand की दुआ की है। राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित पलामू के शिक्षक मदन शुक्ला का निधन। राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित पलामू के शिक्षक सह पूर्व प्रधानाध्यापक मदन शुक्ला का निधन हो गया है। उन्होंने 19 अप्रैल की रात Ranchi के पल्स अस्पताल में अंतिम सांसें ली है। वे इक्यासी वर्ष के थे। लंबे समय से वे कई बीमारियों से जूझ रहे थे। इनका इलाज दिल्ली एम्स में चल रहा था। साथ ही उनका इलाज Ranchi के पल्स हॉस्पिटल में भी होता था, जहां उन्होंने अंतिम सांसें ली है। परिजनों ने बताया है कि 20 अप्रैल को रात्रि 9 बजे तक उनका पार्थिव शरीर मेदिनीनगर स्थित आवास पर पहुंचेगा। उनका अंतिम संस्कार 21 अप्रैल को प्रातः 8 बजे राजा हरिश्चंद्र घाट पर होगा। उन्होंने अपने पीछे दो पुत्र और एक पुत्री और भरा पूरा परिवार छोड़ गए हैं। छात्र को दी जाने वाली साइकिल सड़ रही। राज्य सरकार की मुफ्त साइकिल योजना के तहत गरीब छात्र छात्राओं के बीच वितरण होने वाली हजारों साइकिल लैप्स गोदाम सिसई में रखे रखे सड़ कर बर्बाद हो गया है। समय रहते इस साइकिल को गरीब छात्र छात्राओं के बीच वितरण कर दिया गया होता तो इन्हें दूर दराज के स्कूल आकर शिक्षा ग्रहण करने में काफ़ी सुविधा मिलती। वहीं राज्य सरकार का लाखों रुपए बर्बाद होने से बच जाता, साथ ही साइकिल का सदुपयोग भी हो जाता। जानकारी के अनुसार कल्याण विद्यालय द्वारा वर्ष 2017-18 में साइकिल की फिटिंग प्रखंड के एफसीआई गोदाम और लैप्स गोदाम में कराया गया था। इस साइकिलों को आठवीं कक्षा के स्कूली बच्चे के बीच वितरण करना था, किंतु वितरण क्यों नहीं हो पाया इसका वर्तमान के किसी भी अधिकारी के पास कोई जानकारी नहीं है। ज्ञात हो कि Jharkhand सरकार आठवीं कक्षा के गरीब एससी, एसटी, ओबीसी व अल्पसंख्यक छात्र छात्राओं को मुफ्त साइकिल देती है। श्रम कानून को प्रभावी बनाने में जुटा श्रम विभाग। राज्य में श्रम कानून को प्रभावी बनाने के लिए लेबर डिपार्टमेंट एक्शन मोड में है। इसी के तहत बुधवार को Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स सभागार में व्यवसायियों के साथ बैठक सह कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसमें श्रम कानून की जानकारी उद्यमियों को दी गई। श्रम कानून को प्रभावी ढंग से लागू करने के उद्देश्य से बुधवार को Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स सभागार में श्रम विभाग के द्वारा व्यवसायियों के साथ बैठक सह कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस मौके पर deputy labour commissioner Pradeep Lakra ने व्यवसायियों से सरकार के श्रम कानून का सख्ती से पालन करने की अपील की। इस मौके पर राज्य में स्थानीय लोगों के लिए निजी क्षेत्र की कंपनियां और प्रतिष्ठानों में पचहत्तर फीसदी आरक्षण के लिए रजिस्ट्रेशन कार्य में तेजी लाने की भी अपील की गई।
कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष को हटाने की मांग। Jharkhand में एक ओर जहां कांग्रेस पार्टी काफ़ी मुखर होकर अपने नेता राहुल गांधी के उठाए सवालों को आम जन तक पहुंचा रही है, तो वहीं दूसरी ओर Jharkhand कांग्रेस में गुटबाजी की चरम है। अनुशासनहीनता के आरोप में पार्टी से निलंबित पूर्व प्रदेश महासचिव राजेश गुप्ता, आलोक दुबे, डेलीगेट्स मेंबर रहे लाल किशोर नाथ शाहदेव, रमेश उरांव जैसे कई नेता 20 अप्रैल को बापू वाटिका के समक्ष धरना देंगे और प्रदेश प्रभारी और प्रदेश अध्यक्ष को पदमुक्त करने की मांग आला कमान से करेंगे। हैरत की बात यह है कि अनुशासनहीनता के आरोप में पार्टी से निलंबित नाराज खेमा के नेताओं ने धरना के लिए जो बैनर बनवाया है उसमें कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी, राहुल गांधी और वर्तमान अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की तस्वीर लगी हुई है। Jharkhand में गुरुवार को गर्मी का सितम जारी रहा। दोपहर में लू चली। अधिकांश जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया। इसी बीच लोग इंतजार में हैं कि कब गर्मी से राहत मिलेगी। ऐसे में मौसम विभाग की ओर से राहत भरी खबर आई है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि शुक्रवार से Jharkhand में बादल छाएंगे, मेघगर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश भी होगी। बता दें, शुक्रवार को यदि बारिश होती है तो लोगों को भीषण गर्मी से आंशिक राहत मिलने की उम्मीद है। बाबूलाल मरांडी ने कहा, हेमंत सोरेन सरकार ने नहीं मांगा विपक्ष का सहयोग। बीजेपी कार्यकर्ताओं द्वारा कोर्ट में हेमंत सरकार की नीतियों के खिलाफ याचिका दायर करने के आरोप को बेबुनियाद बनाते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि बीजेपी कार्यकर्ता क्यों याचिका दाखिल करेंगे, नीतियां गलत होगी तो कोई भी याचिका दाखिल करेगा। बीजेपी द्वारा सहयोग नहीं किए जाने के आरोपों पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन सरकार ने कब हमसे सहयोग मांगा है, विधानसभा में बहस नहीं कराना चाहती, सर्वदलीय बैठक नहीं बुलाया जाता, मैंने कई चिट्ठियां लिखी लेकिन मुख्यमंत्री ने प्रतिक्रिया नहीं दी है। बता दें, नियोजन नीति के विरोध में Jharkhand बंद के दौरान प्रदर्शनकारी छात्रों पर लाठीचार्ज की निंदा करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि कहीं से तोड़फोड़ की खबर नहीं आई, प्रदर्शनकारी छात्रों ने उपद्रव नहीं किया है। धन्यवाद।